बिस्बिल्लाइरम ररहिम, Computer Science Class First Year Lecture 66 आज हमने इसमें पढ़ना है Benefits of Computer और Video Conferencing Benefits of Computer के हवाले से मुख्तिर्फ हम पहले पाट भी चुके हैं तो इसमें कुछ benefits इसमें मेंशन के हुए हैं जैसे किस हवाले से ये हमारे लिए Beneficent है Computer पहला इसमें आज पॉइंट आ जाता है Speed Computer work at very high speed, it can perform calculation fraction of a second कि जतना भी Computer आप जो भी Digital Computer आज कल हैं को ये पर्चेज करें तो ये हजारों लाखों इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड ये जो है evaluate कर सकता है इस वज़ा से कोई भी टास्क calculation करनी हो कोई भी टास्क पर्फार्म करना हो तो फूरी तॉर पर इससे हम पर्फार्म करा सकते हैं It can perform complex and complicated calculation varies कोई भी calculation हो किसी भी type की हो अगर हम खुद से उसकी calculation करने लगे हैं तो उस पर खासा time लगे लेकिन इसकी मदद से फौरी तोर पर हम यानि जस्ट आप प्लिक करते हैं और उसका वो रिजर्ट सामने आ जाता है उसके लिए को एक्स्टर टाइम उसमें नहीं लगता हजारून लाखू इंस्ट्रक्शन ये पर सेकेंड एवैल्यूएट कर सकता है और ये कोई बी इनफर्मेशन जो स्टोर की हुई हो उसको आप फैच करना चाहते हैं तो फौरी दोर पर ये फैच भी किया जा सकता है कंसिस्टेंसी है कि इसमें रेपिटीशन कोई भी एक टास्क बार बार आप परफार्म करते हैं तो ये प्रॉपरली उसको परफार्म कर सकता है क्योंकि human के लिए ये difficult हो जाता है कि एक ही टास्क बार-बार करना हो परफार्म करना हो तो बोरियत फील होने लग जाती है जबकि इसमें जो है असानी से हम परफार्म कर सकते हैं computer पर कि जिसमें एक ही result आ रहा हो या फिर different calculation को बार-बार एक ही action परफार्म करना है लेकिन input different है तो उस भाले से भी ये बार-बार हम किसी भी process को हम परफार्म कर सकते हैं it is difficult for human beings to repeat the same action with same results computer can repeat the same action consistently it perform an activity similarly with the same results every time third इसमें आ जाता है precision परिसीयन होता है कि minor सी value point से भी कम वाले value मुख्लिफ devices को जब हम बनाते हैं मुख्लिफ मशीन ने जब हम डिवेल्प करते हैं गारियां बनाते हैं aeroplane's के मुख्लिफ parts को combine करते हैं तो उसमें दो components को जब joint करना हो तो आम routine में यह होता है कि अगर human हम इनसान अगर उसको कोई भी कारिकर जिस तरह हैं तो वो अगर मिला रहे हों उनको बराबर अगर रखकर उनको fit करने हो तो उसमें थोड़ा सा अगर minor से difference आ रहा हो तो वो आम routine में हमें फील नहीं होता लेकिन computerize जो machine ने हैं उनकी मदद से बिल्कुल accurate जो है वो चीज अगर develop होगी तो उसमें वो बनाएगा उसको अधर वो उसको में fault शो कर देगा या उसमें बिल्कुल accuracy उसमें रहती है तो इसमें minor से minor सब ही calculation में या वैसे उसमें कोई भी generate an error if there is a slight difference in the joint के जैसे दो parts को आप किसी vehicle के जो पार्ट के joint कर रहे हैं तो उनमें थोड़ा सा भी difference हो तो उसको वो error feel कर लेगा है या उसमा जो भी उसका process होगा further उसमें recycling में या जो भी उसमें error का तो वो show कर देगा कि अभी ये joint मिला है या ने मिला है कि इसका result जो है जो digital computer है हमारे ये बिल्कुल reliable है इन में जो result आता है वो बिल्कुल accurate आता है उसमें कोई गलती के chances नहीं होते computer is a reliable machine it's strictly follow the instruction without any variation जो हम instruction देंगे उसने उसे को मताविक उसको follow करना है उसके मताविक ऐसा नहीं हो सकता कि आप instruction दें और वो कोई और instruction follow कर देंगे या sequence चेंज कर देंगे तो खोद से वो sequence चेंज नहीं करेगा it process the data and generates the information with accuracy and consistency we can rely on result generated by computer computer पर जो भी उसके result होगा वो हमें शो होगा हमें उसके हमें उसका इतमाद होगा जैसे कोई भी calculation है खोद से जबानी आप करते हैं तो उसमें calculation में गलती के chance होते हैं लकिन computer जब calculation करेगा तो बिल्कुल accurate करेगा result अगर गलत आता है तो इसका मतलब है कि या तो आपने calculation के लिए जो formula पूट किया है या जो action perform के आफ वो गलत है या फिर input गलत है या उसमें जैसे वोई concept आगे उसमें garbage in garbage out के अगर गलत आप इनपूट देंगे तो result भी उसका गलत आगए इन्कुरेक्ट आएगा तो ये चार इसमें benefits आगए इसके computer के यूज़ा computer के एक अलग से definition इसमें आजते वीडियो conferencing वीडियो conferencing क्या है कि कंप्योटर लैप टॉप या मुबाइल की मदद से live conversation करना कि आपकी वीडियो या आपकी जो पिक्चर है live वहां तक किसी और परसन तक जा रही हो उसकी वीडियो या उसकी live picture आप तक आ रही हो साथ में आप आवाज भी transmit कर रहे हो साथ में को टेक्स भीज़ना ता है तो भी भीज़ना है इसको computer की मदद से भी परफॉर्म कर सकते हैं आज कल मुबाइल की मदद से असानी से परफॉर्म कर सकते हैं मुबाइल पर ये WhatsApp की मदद से परफॉर्म हो सकता है computer पर ये Skype की मदद से भी हो सकता है live conversation या मुख्लिफ और software हैं जिसकी मदद से हम conversation परफॉर्म करते हैं तो live किसी को देखना उससे communicate करना तो उसमें फील होता है कि जैसे आमने सामने ही बैठे हूं एक दूसरे तक बात्चीद भी पहुंचा रहे हूं एक दूसरे के expression भी आप देख रहे हैं ठीक तो फिरस expression भी आप देख रहे हैं साथ में से बात्चीद भी हो रही है कोई भी ऐसा data क्योंकि जब हम communication की बात करते हैं तो बा लिख कर अगर भीजेंगे तो उसका effect दूसरे पर नहीं होगा आप जब बोलेंगे तो आपकी आवाज से वो expression जो हो रहे होंगे या फिर आपकी आवाज से भी बाद वकाद ये expression शो नहीं हो रहे होते हैं तो उसमें face expression से आप उस बात को जैसे अगर आप उसमें बहुत हैं या घमगीन हैं या कोई उसमें तो आप की अगर अलफाज लेकर भेजेंगे तो उसमें इतना effect नहीं होगा आपकी आवाज वैसे आ रहे होगी तो ज्यादा effect होगा साथ में आपकी जो face look है वो वैसे आ रहे हो तो ज्यादा तो ये video conferencing जो है इसकी मदद से दूर दराज में आपकी जो जानने वाले होते हैं उनके साथ आप communicate कर सकते हैं तो यह technology जो है जो डिवेल्प हुई है जब से mobile में यह 3G 4G connection आया तो यह असानी से हम live conversation कर सकते हैं तो वीडियो conferencing is a type of conferencing in which video cameras and microphone are used in discussion, it provides an environment for normal meeting, it enables participants to see here and present material to one another as if they are in the same room, हम जैसे एक ही room में बैठे हों आप पसमें एक दूसरे को देख भी रहे हैं आप आप चीद भी कर रहे हैं तो आपको वीडियो conferencing can speed up business process and procedure, business के आवाले से पहले अगर किसी से meeting करनी हो, को information लेनी है यह meeting करनी है तो आपको वहाँ जाना पड़ता है जबकि आप live conversation से हम असान टेक्नीक्स थी तो उसमें questionnaire की मदद से दूर द्राज लाकों में जो लोग हैं वहां से information collect की जाते हैं लेकिन आज का video conferencing की मदद से आप interview के तोर पर information सारी collect करते हैं इसके benefits में it is an easy way of conducting meeting की meeting जो है को भी conduct करना है तो वह असानी से हो सकती है जैसे आज का lockdown है तो उसमें एक ज difference की मदद से आप तीन चार लोग पांच लोग एकटे बैठ कर आप communicate का सकते हैं it is very cost effective as it saves money required for traveling इससे traveling की जो कास्ट है वो कम हो जाती है सकून से आप घर बैठे हैं आप communication हो रही है आपको वहां जाना नहीं पड़ता उसके लिए किराया या जो भी expense है वो बेयर नहीं करने पड़ते हैं it saves a lot of time and effort कि इससे हमारे पैसों की और कोश्यों की इने effort है struggle है वो की बचा तुझाती है कि जो time traveling traveling पर जाय करने जैसे यहां से अगर मुलतान में किसी के साथ communicate करना है आपने तो वहां जाने की बज़ए एक live conversation कर लेते हैं तो अपासानी से उसमें आपका जाने का आने का time जो है वो उसमें खर्च नहीं होता तो यहां तक यह समें benefits है next आगे उसमें topic की कार है e-commerce का उसको हम detail के साथ discuss करेंगे ओके अलहाफेज